Good morning student, I welcome you in the online classes of New Rational Public School आज हम class first का mathematics subject पढ़ रहे हैं आज हम पढ़ रहे हैं chapter number 7 chapter number 7 का name है counting on abecus counting on abecus page number है आपका 31 open your books page number 31 counting on abecus अब abecus होता क्या है? हम उस पर counting कैसे करते हैं? abecus जो आपका object है या जो भी चीज है abecus उसमें क्या किया जाता है? आपकी इस तरीके से बना होता है आपकी book में भी इसकी picture दी गई है देखिए यहाँ का दिखाई दे लिए सबको picture यह है abecus इसमें क्या होता है? यह इस तरीके से होता है आपका यह two parts में डिवाइड होता है यह आपका इस तरीके से होता है इसमें नीचे की तरफ जो numbers होता है वो count के जाते हैं ones के अंदर किसमें? ones में one, two, three, four नीचे की तरफ इसमें four bits होता है जैसे मोती नहीं डाले होती है किसी चिश के अंदर इसमें four bits होता है नीचे की तरफ और उपर की तरफ होता है आपके और उपर वाले bits से बनता है tans, tans means tans मतलब क्या हुआ tans मतलब एक tans में आपने जब chapter पढ़ा था, ones and tans का, हमने chapter जब पढ़ा था ones and tans का, तो उसमें देखे, हमने पढ़ा था, ones and tans, तो one ten में किते numbers आते हैं, बताए one ten में आते हैं, ten numbers, means one ten is equal to ten, one ten is equal to ten, okay and two ten two ten is equal to twenty, इसी तरीके से three tans three tans is equal to thirty okay, four tans four tans is equal to forty, इसी तरीके से आगे बढ़ता लाएगा, five tans is equal to fifty, six tans is equal to sixty, seven ten is six tans is equal to sixty, eight tans is equal to eighty, ten tans is equal to hundred, okay अब इसे count कैसे करते हैं, अब इसे count कैसे करते हैं, जो देखिए, one, two, three, four, अभी इसको हम five में count करेंगे, ओके, जो भी यह पूरा ten हो जागा, five, six, seven, eight, nine, और यह पूरा ten, ओके, अब अबेकास में count इस तरीके से किया जाता है, अब इसको हम दूसरे तरीके से, आपकी जो बुक में जिस तरीके से दिया गा, उस तरीके से समझते हैं, यह होता है आपका अबेकास, इससे आप add भी कर सकते हो, बड़ी-बड़ी desserts को, this अबेकास has two spics, then are represented on the spik named T, T means, it means, two parts बता है मैंने, एक उपर वाला फीच, डिवाइड हो रहा है, फीर नीचे वाला, okay, तो करते हैं, T, T means क्या हुआ, tense, T means, ten, okay, and दूसरे part, put on the spik named O, जो second part होता है, उसको इसकी करते हैं, O, O means, once, clear, T means tense, and O means, once, for one ten, we put a bead on the T spik, मैंने आपको बताया, जैसे अबेकास था, आपकी बुक में लिखा हुआ है, साफ साफ, जो उपर वाला beads होता है, वो one ten में count होता है, किसमे count होता है, one ten, it means, इसका mean है, one ten, मतलब इसमें, one beads में, ten numbers है, उपर वाले part में, इससे speak करते हैं T, और इससे speak करते हैं O, O means once, and T means tense, okay इससे हम देखिए, one, two, three, four, ten यहाँ count हो रहा है, जैसे ही होगा, यह पूरा ten number हो जाएगा, और आगे count करेंगे, तो ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, नीचे वाले numbers भी से count होंगे, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, okay इस तरीके से हम count करते हैं, और जैसे ही two, उपर वाले two beads मिल जाएगे, तो वो हो जाएगा two tens, कितना हो जाएगा, two tens, okay two tens means twenty, two tens means twenty, two tens means twenty, Oka means, आपको यह तमझे में होना, अबेकस ने, कि इसके two parts है, उपर वाले parts को T से define करते हैं, और नीचे वाले parts को one से, यानि O से, okay now let's count on abecus, अब abecus से कैसे count करेंगे, अब यहाँ देखिए, नॉर्माल यहाँ आपको रूम में नहीं आ रहा है, तो इस तरीके से देखिए, आपके पास two roads बनी होई है, एक flat है, two roads है, एक है tans और एक है ones, okay, tans and ones, इसमें आपके क्या डले होंगे, bits डले होंगे, यानि जो मोती, bits को क्या बोलते हैं, मोती, आपने देखिए होंगे, छट्टे बच्चों के पास इसे खेलनी का होता है, वा बेकस ही होता है, तो इसमें bits डले होंगे, उन्हें count कर के हम बताएंगे कि ये कितना हुआ है, clear, हम ones में, आपको इसमें clearly book में बताया गया है, कि जो हमारे ones वाला पार्ट होता है, उसमें 9 numbers तक आ सकते हैं, कहां तक आ सकते हैं, 9 numbers तक, क्योंकि 10, जैसे ही वो 10 बनेगा, तो वो 110 हो जाएगा, 110 हो जाएगा न, तो वो किसमें आए हमें आगे के, जो 2 desert number होंगे, वो आएंगे, ओके, बिखें यहाँ पे, जैसे हमाई पास bids हो सले हैं, 1, 2, 3, 4, और यहां डला हुआ है, 1, तो अब हमें क्या करना है, इन्हें count करकर, bids को count करकर number बनाना है, क्या बनाना है बिटा, number, आपको यही दिया गया है book में, कि bids को count कीजे, counting करनी है हमें, अब बताइए, यह कितना number हुआ, अब हमें इसको देखकर बताना है, कि इसमें कितना number हुआ, तो once में count करेंगे, first, one, two, three, four, कितना हुआ, side में लिख देते हैं, कितना हुआ, four, four, okay, and tans में कितना है, one bits, one bits मतलब, tan number, या one tan, okay, क्या बोल सकते हैं, मुझको, tan या तो tan, plus tan करूं, या फिर one tan, इस तरीके साम देख सकते हैं, one tan, plus four ones, okay, यहां है, one tan, and four ones, और numbers में लिखे, तो tan, plus four, इससे add करके देखिए, zero, plus four, four, one के नीचे quality इस इतनी है, इसलिए, one का as it is, one, one tan, and four ones, 14, क्योंकि one tan में ten numbers होते हैं, four ones का as it is, four, कितना हो जाएगा, 14, तो हम यहां क्या करेंगे, जितने मिý tans वाले में, जितने मिबी bits होँगे, उसे tense में count करेंगे, numbers में count ना करके, direct tense में count करेंगे, ताकि हमें plus नहीं करना पड़े, okay, जैसे कि one, tan नहीं लिखेंगे आगे, only one, टू बिर्स हुए तो टू, थी हुए तो थ्री, ओके, टैंस आपको नहीं लिखना है, only numbers लिखना है, कि कितने टैंस है, 1 है, 2 है, तो यहाँ कितने टैंस है, बताइए, 1s को as it is लिखना है, 1, 2, 3, 4, 4, 1s, ओके, and 1, 10s, 1, 10s, तो यह number कितना हुआ, 14, कितना हुआ, 14, इसी तरीके से आगे देखिए, वही आपके pulse अबेकस है, 1s, 10s, ओके, इसमें bits दे ले हुए है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ओके? अब बताइए, यहाँ 1s कितना है? 1s कितना है? मैंने आपको बताया, 1s में कहां तक के number आ सकते हैं? 1, 2, 9, तो काउंट कीजिए 1s में कितने number है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 1s, आगे 1s नहीं लिखना है, उनली कहां लिखना है? 6, ओके? And 10s, 1, 2, 2 10s, किसमें हैं यह? 10s वाली रोड में है, तो 2 10s, तो 2 10s का कहां लिख होगे? And only 2, तो यह number काउंचा हुआ? 26, आपको count करना आ रहा है अब इकस में? अब second count, next example count करते हैं, आप लोग बताएंगे, ओके? मैं अब इकस डोग करते हूँ, आपको आपको count करना है यह आपका है 1 और यह है 10s, ओके? अब बताएंगे, इस अब इकस में कौन सा number बन रहा है, आपको क्या करना है, अब इकस में count करना ही तो सिखना है आपकी chapter का नाम क्या है? counting on अब इकस, ओके? हमें count करने है, बिर्स को count करके, क्या करनी है? counting करनी है तो देखें, count कीजें, पहले किस में count करेंगे? once में, very good, किस में count करेंगे? once में, तो देखिए one, two, three, four, five, six, seven, कितने weights हैं मिटा? seven तो seven, उपर क्या लिखा हुआ है? once, तो ये कितना हुआ? seven, once seven, once, ओके? अब tense वाले, कौन से रोड में चेक करेंगे? tense वाले में तो देखिए, one, two, three, four, four beats है, मतलब कितने tense हुए? four, tense four को लिखेंगे? इस तरीके से, four, seven, forty, seven, तो ये number कौन सा बना? four, seven, और आप साथ में हो सकें, तो उनके number ने भी speak कीजें, ताकि वो भी repeat हमारे हो जाएं अब आपकी हम book के questions solve करते हैं, book में आपको क्या करना है? fill करना है, ये देखिए, दिखा हुआ है now let's count on abecus and write the number names, आपको क्या करना है? number names लिखने है, आपको abecus दिया गया है और आपको उसके number name लिखने है इस तरीके से आपको abecus बना हुआ है, यहां लिखा हुआ है tense और यहां है once, ओके, tense of once यहां तो पर भी लिख सकते हुआ, नीचे की तरफ भी लिख सकते हो आपके लिख में नीचे दिया हुआ है, आप देखिए, यहां बने हुए है one, two, three, four, five और यहां है one, two, three और यहां आपको dash दिया गया है, ओके, अब आपको क्या करना है number name लिखना है, अब एक अस में, count करके, तो देखिए, one, two, three, four, five, once में कितना है, five, तो five, once यहां आपको book में लिखना है, only मैं बता रही हूँ कि number कौन सा हुआ, five, once, and tense में count कीजे, one, two, three, three, tense, तो यह number कौन सा हुआ, 35, अब आपको इसका क्या लिखना है, number name लिखना है, 35 का number name, हमने जब first chapter पढ़ा था, तो उसमें numbers पढ़े थे, उनके number name पढ़े थे, तो उसका number name देखिए, 30 की spelling, T, H, I, R, T, Y, 30, and five, F, I, V, E, five, 35, ओके, इसी तरीके से आपका second question क्या है, वो देखिए, अब एककस बना हुआ है आपका, लिखे लिखा हुआ है, once, यहाँ, tense, once में है आपके three bits, one, two, three, okay, and tense में है four, one, two, three, four, पहले हमें number बताना है कि number कौन सा बना, one, two, three, three, once, तो यहाँ लिखेंगे three, okay, and tense कितने हुए, tense वाली road में कांट कीजे, one, two, three, four, four, tense, tense में है नहीं, four bits, तो four, ten, तो यह नंबर कौन सा हुआ, 43, okay, 43 का नंबर नीम आपको, साइड में लिखना है, 43 का नंबर नीम स्पीक कीजे, 40 की स्पेलिंग, F, O, R, T, Y, 43, T, H, R, E, 3, 43, इसी तरीके से आपको नीचे four questions और दिये गए है, यह भी count करके solve करने है, ठीके, tense में count करना है, और once में count करना है, और फिसका number नीम मिठना है, आगे दिखिए आपके page number 32 पे, page number 32 पे आपको क्या दिखाया गया है, once hundred, अब इसमें आपको बताया गया है, one two hundred counting में बताया गया है, कि nine is the largest one digit number, आपको यह learn होना चाहिए, कि जो nine है, वो सबसे largest number होता है, one digit में, क्योंकि जैसे ही ten आता है, तो वो कौनसा हो जाता है, two digit number हो जाता है, तो nine क्या है हमारा सबसे largest number होता है, कौनसा, one digit number, ओके, nine is the largest one digit number, यह आपको learn रखना है, कि nine क्या होता है, सबसे बड़ा, one digit number होता है, क्योंकि जैसे ही ten number आता है, वो कितने digit हो जाता है, two, two digit देखिए, one, two, two digit आ रहे है, और ten, ten क्या होता है, सबसे smallest two digit number होता है, ten is the smallest, smallest कमिंग क्या होता है, सबसे छोटा, smallest two digit number, ओके, यह one to hundred counting में से बता रहे है, अभी तो one to ten में होआ है, जो one to nine होते हैं, वो only होते हैं, one digit number हो, जैसे ही ten आता है, कहांस क्या start होता है, two digit number, और 99, 99 hundred से पहले आता है, और 99 हमारा होता है, is the, 99 is the largest, largest कमिंग मैंने आपको बताया था, क्या होता है, बड़ा, largest two digit number, आपको यह तीनों चीज़े लग रखनी है, nine is the largest, one digit number, ten is the smallest, two digit number, क्योंकि ten से जस्ट पहले nine आता है, और वो one digit हो जाता है, तो ten क्या है, सबसे छोटा two digit number है, and 99, 99 क्या है, सबसे बड़ा two digit number है, क्योंकि 99 के बाद में आता है, hundred, क्या आता है, hundred, तो hundred में देखे कितने digits आ रहे हैं, one, two, three, तो two digit खताब हो चुके है, 99 पे, तो 99 क्या होता है, सबसे बड़ा largest two digit number होता है, अब आपको homework में क्या करना है, homework में आपको page number 31 पे जो मैंने आपको बताया, क्या आपको abecus पे count करना है, और यहाँ उसका number name लिखना है, तो आपको as जबनों में करना है, page number 31 फिल करना है, और आपको इसके लावा number names भी learn करने है, ठीके, इसके आगे हम next lecture में आपके three digits number count करना सिखेंगे abecus पे, ओके, thank you, have a nice day.